स्वागत है आपका इंडिया की बात में मैं अभिसार शेर्मा और मेरे साथ हैं भाशा और और मिलेश और आज आपके सामने तीन मुद्दे सामप्रदाइक हिंसा रोक पाने में BJP की नाकामी और प्रदान मंत्री की चुप़ी मुद्दा नमबर दो आपके सामनी होगा एक ट्रेन में हत्या और उसमें गून जाती है दो नामों की मोधी और योगी और मुद्दा नमबर तीन संसद में विपक्ष का माइक ओफ क्यों? शुरुवात करना चाहेंगे हम पहले मुद्दे से जैसे कि आप जानते हैं हर्याना के नुह में सामप्रदाइक हिंसा होती है, टकराब होती है कम से कम आधा धर्जन लोग मारे जाते हैं जब मुख्य मंतरी मनोरलाल खटर से पूछा जाता है कि आप नाकाम क्यूं हैं तो कहते हैं कि पुलीस हर जगा नहीं पहुंच सकती है कोई काम करने को राजी नहीं है और खुद उनके डेपिटी चीफ मिनिस्टर जो हैं उन पर सवाल खड़े कर रहे हैं कम से कम उनके बयान तो और प्रधान मंतरी नारेंद्र मोदी मनिपूर पर खामोश थे और यहां पर भी खामोश बने हुए हैं क्या है इस मुद्दे का पंच शुरुवात करते हैं भाशा के साथ अभिसार मेरा मानना है कि वो विफल नहीं वो सफल है क्योंकि उनका मकसद है नफरत पहलाना इस तरह की सांप्रदाइक तनाव पहलाना और यह उपर से लेकर नीचे तक आ रहा है शायद यही वज़ा है कि तमाम सांप्रदाइक तनाव और हिंसा के मामलों में प्रधान मंत्री नरेन मोदी चुप चुप और चुप रहते हैं अभिसार क्या है इस पर आपका पंच प्रधान मंत्री नरेन मोदी चुप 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 और चुप रहते हैं में अगर सीकर में बहुत बोलते हैं महराश्र में बहुत बोलते हैं अरे कम से कम अब तो बोल दीजिए गुरु ग्राम तक में हिंसा हो रही है जो कि इस देश का आईटी हब माना जाता है देश आखिर कितना बदनाम होगा क्या है इस मुद्दे का पंच बताएं उर्मिलेश देखें अभिसार साम प्रदाइकता भारती जनता पार्टी की राजनीत काविभाज ये हिस्सा है और इस बार दो हजार चोबिस के चुनाव का तो वो इजिंडा बन कर ही रहेगा दो दशमलाव साथ करोड लोगों के घर घर में पुलीस सुरक्षा नहीं दे सकता ऐसा बोलते हैं माननीय मनुरलाल खटर मगर इनकी खटारा नीतियों को एक्सपोज इनके अपने मंत्री कर रहे हैं इनके अपने सांसत कह रहे हैं कि भाई ये जो यात्रा गई सबसे बड़ी बात जब इतनी समवेदंशील यात्रा जा रही है तो आपको समुदायों की बीद समवाद कराना चाहिए माना आप सबको सुरक्षा नहीं दे सकते मगर कम से कम जिस यात्रा जिस रूट से गुजर रही है उसको लेकर थोड़ा सैनिटाइज करना था खुद दुशन चोटाला कह रहे है भई हत्यार कैसे आए इनके पास नहीं और अभिसार ये सारी बाते तो खटर जी ऐसे कह रहे हैं जैसे उनको पता ही नहीं था कि यात्रा जा रही है मैं तो यहां यह कहना चाहूंगी सारे दर्शक सारी देश और दुनिया जानती है कि इसे लेकर बिट्टो बजरंगी हो या मोनु माने सर एक हफता पहले से वो सोशल मीडिया पर अपने वीडियो डाल रहे हैं वीडियो और बकायदा उकसाने वाले बयान दे रहे हैं कि हम इस रूट से जाएंगे और बिट्टो बजरंगी की जो भाशा है उस हिसाब से तो उसकी तुरंट गिरफ्तारी होनी चाहिए जहां वो कह रहे हैं कि हम आ रहे हैं तुम हमारा स्वागत करने आओ हम चैलेंज करते हुए आर रहे हैं यानि आप प्रवोक कर रहे हैं यहां ब पुद मौजूद रहोंगा आप बड़ी संख्या में आओ खटर जी ये सब जूट चल नहीं पाएगा आपका उर्मिलेश जी इस देश में पिछले कुछ अरसे से हम देख रहे हैं कि इसका जो शेहरी मत दाता है वो कॉम्पलिसिट रहा है बिगिटरी में नफरत में उसको वो बढ़ावा भी देता है मगर अब तो गुर्गराम के आईटी हब में पहुँच गई है शेहरों के दर्वाजे में आपकी सुसाइटीज के दर्वाजे पर ये हिंसा पहुँच गई आपने घरों से आप देख रहे है अगर वहां के लोगों से बात कीजिए जो काम करने वाले लोग हैं मैं जहां रहता हूँ वहां पर गुर्गाओं में काम करने वाले बहुत सारे लड़के हैं उनके माता पिता लोगों से भी मेरा परिचाह बाचीत होती है पार्क में वाक करते समय और मैंने पाया है कि व अपने बच्चों की परवा है उनकी नौकरियों की परवा है उनको ये परवा है कि रात को सोते समय एक मान लीजे उनका लड़का किराय के मकान में कही रहा है वहां और अचानक आग लग जाए क्या होगा क्योंकि जिस तरह से उन्होंने आग जनी देखी है गुरगाओं के उ यात्रा निकाली ही क्यों गई क्यों यात्रा निकाली जाती है जनरली दुनिया भर में यात्राएं तीन चार कारणों से होती है एक तो खोज यात्रा जैसे कोलंबस की यात्रा बाद में भी बहुत लोग करते हैं हम लोग भी जाते हैं ग्यान यात्रा होती है कि भई पहाड देखा जाए, पहाड के बारे में समझा जाए, बनस्पतियों के बारे में, दुनिया के बारे में, दूसरी एक यात्रा होती है कि मज़े की यात्रा, ज्वाए, जैसे बहुत सारे लोग है अपनी मोटर साइकिल लेकर लद्दा की तरफ निकल पड़ते हैं, मज़ा है, नौज जोवान लोग चल रहे हैं जिनकी कोई धार्मिक्ता नहीं है जिनका कोई इंटेलेक्च्छल कोई ऐसा बोध नहीं है। पुर्मिले जी यह सांपरदाइक यात्रा है और यह पहली बार भी नहीं पिछले बार भी पिछले साल हुई पिछले साल वहां का जो दरगा है उस दरगा को दोस्त किया गया और उस दरगा को दोस्त करने के बाद सांपरदाइक तनाव ना पहले इसलिए लोगों ने रातो र भड़काना, प्रोवोक करना, मगर मैं एक चीज यहां पर और रखना चाहता हूँ, कि G20 को लेकर आप सम्मेलन करने वाले हैं, यही नहीं, इसी साल World Cup का आयोजन, World Cricket Cup का आयोजन होने वाला है भारत के अंदर, मैं यह समझना चाहता हूँ इन लोगों से, खासकर इस सरकार की निरुंकुष्टा से, जो सरकार पूरी तरह से कुमकरनी नीन सो रही है, आप दुनिया के सामने किस तरह का शोकेस कर रहे हैं? नहीं और आप देखें, मोदी जी, वर्ल्ड काप क्रिकेट और इतना हिंसा, यह हिंसा आप शोकेस कर रहे हैं, यह तो सबसे बड़ा, मुझे करते हैं हिंदू भाईयों से कि राखी आ रही है, आप जाए है, आप मुस्लिम परिवारों में जाए है, और आइरनी यह है, विडंबना यह है, कि यह तमाम लोग जो भाश्पा से खुद को जोड़ के देख रहे हैं, विश्वे हिंदू परिशद और बजरंग दल, यह ख कर रहे हैं, हमारा स्वागत करो, यानि प्रवोक कर रहे हैं, उन पर मोदी जी को एक शब्द नहीं बोलना होता, वहाँ पर एक जने की गिरफतारी तक नहीं होती है, अभी सार, जो यह तमाम वीडियो जारी किये, कम से कम साम्रोदाइक दनाव पहलाने पर, उर्मिलेश जी देखिए, प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी की चुपी और जब बयान देते हैं, जिसका जिक्र अभी अभी भाशा ने किया, तो इस तरह के बयाना जिसके कोई माइन नहीं, मैं आपसे समझदा चाहता हूँ, जब प्रधान मंतरी इस तरह की बाते करते हैं, या कल जो अमिक एक तो बहुत जबरदस्त कंफिडेंस है इन लोगों में, जैसे आपने पूछा कि G20 हो रहा है, इसके पहले ये सब, मालीजे G20 के सारे के सारे जो राष्टा अध्यक्ष हैं बाहर से आने वाले, वो आ गये हों और कारिकरम चल रहा हों, उसी समय कुछ हो जाए, तो ये भा इस बात का है किसके बात भी, मैं एक चीज, एक चीज बता दूँ अपने दर्शकों को, हलाकि दर्शक जानते होंगे और आप भी जानते होंगे, कि उस वक्त, मत भूलिये कपिल मिश्रा पुलीस की मौजूदगी में कह रहा था, कि अभी तो ट्रम्प है, हम वापिस जा र लेंगे, उसको मैनेज कर लेंगे, क्योंकि इनके पास ताकत है, और ताकत कहां से आई है, ताकत आई है कार्परेट से, ताकत आई है मीडिया से, मेंस्ट्री मीडिया से, खास कर टीवी पुरम से, पूरे देश में गाउं गाउं कस्बे कस्बे अपनी बात कहाते हैं, कहला बड़ा उनके लिए एक साल है भाशा मैं आपसे समझना चाहता हूँ देखिए प्रधान मंत्री की चुपी तो हमें दिखाई देती है मनिपूर में भी चुप रहते हैं यहां पर भी चुप हैं मगर क्या इस चुपी के पीछे वो राज़नीतिक सोच है कि इसे होने दीजिए polarization होते रहने दीजे होते रहने दीजे इस बात की परवा भी नहीं है कि आप क्या कर रहे हैं जैसे मैंने जिक्र किया World Cup होना है यह तमाम चीजे इनको परवा ही नहीं है क्योंकि देखे मुझे लगता है कि दो इस तरों पर मोदी सरकार काम कर रही है जो उन्होंने साबित भी किया है जब अमरीका जाते है तब भी उनके अपने मुख्यमंत्री बात करते हैं ओबामा को निशाने पे लेते हैं और स्लामोफोबिक कमेंट करते हैं और उनको लगत ले हैं जिनको आपने हथियार दिये हैं यह नौजवान मनिपूर के नौजवानों से अलग नहीं है जिनके पास ऑट्रमेटिक राइफिल्स और गन्स हैं आमड वेपन्स हैं यानि वह तैयार कर रहे हैं कि अगर हम सरकार में नहीं आ पाए कुछ गरबड़ी हो गई यह जो से यह एरपोर्ट और गुडगाव आता है यानि यह चाहते हैं कि इस तरह से दुरुवी करण हो और इसका काउंटर जो एक खाली हुआ है वो जाटों ने किया है जाट किसान हरियाना की खाप पंचायतों ने कहा है कि भाई हमें यह हिंसा नहीं चाहिए हम अमन चाहते हैं और उसके कदमों में एक आदमी की लाश थी वो आदमी तब भी जिन्दा था और वो यह कहता है कि इस देश में वोट देना है इस देश में रहना है तो मोदी योगी हैं उस खबर को मुख्यधारा की मीडिया नो तो दबा दिया मगर यह बतला रहा है कि मीडिया ने क्या काम कर गया है इस देश का नफरती मीडिया क्या है स्मुद्दे का पंच बताएंगे और मिलेश देखे मुझे ऐसा लगता है कि ये जो समाज के अंदर इस तरह के जो नफरती तत्तो पैदा हुए हैं वो बहुत बड़ी संख्या में हुए हैं और हर उम्र के हुए हैं तो ये एक तरह के जांबी हैं जो घूम रहे हैं चारो तरफ कब क्या करने कोई शिकाना नहीं भाशा क्या है समद्दे का पंच एक जिस नफरत को चारो तरफ से फैलाया जा रहा है इसको पल्लवित पुश्पित किया जा रहा है उसमें इस तरह के जिन बाहरान्या और इन जिनों का खून का प्यासा होना तार्गेटेड हिंसा है ये और इस पर जिस तरह की कवर अप है जिस तरह से इस पर पूरी पुताई की जा रही है कि नहीं उसका दिमाग खराब था, ये था, वो था, वो और ज्यादा खतरनाक है क्योंकि उसमें मीडिया दूसरे ढंक से खेल खेल रहा है, अब इसार क्या है इस पर आपका पंच? इस मुद्दे पर मेरा पंच यह है कि ब्रेनवाश जनता की सोच जो है, वो एक मानव बॉम जैसी हो गई है, और एक पूरी की पूरी पीड़ी, मीडिया बरबाद कर चुका है, दिल्चस बात यहां पर यह है उर्मिलेज जी कि मीडिया ने इसकी चर्चा नहीं की और जब चर के लिए पर्मिनेंट सॉलिशन, फाइनल सॉलिशन की बात करता है, जिस तरह की शब्दावली नाजजी इस्तिमाल कर दे थे, यहूदियों के लिए, वर्ल्ड वार टू के लिए, जबकि सब जानते हैं कि वो आदमी जिस तरह से बोल रहा था, मैं कहता हूँ, अगर वो मान की किस्म के लोग होते हैं, वह भी एक मानसिक बिमारी ही है, कोई एक नॉर्मल हुमन बिंग, इतनी ख्रणा का पुतला नहीं बन सकता है, जो अपने देश में जो कॉमिनल एलिमेंट्स हैं, जिनके अंदर नफरत बरी हुई है, वो उनको कहा जाए कि वो नॉर्मल लोग है, वो नॉर्मल नहीं है, अबनॉर्मल है, लेकिन जो रोग के तौर पे पागल जिनको आप कहते हैं, वो ये नहीं है, ये रोग के तौर पे पागल नहीं है, ये केवल अपनी वैचारी की में पागल है, तो मैं जो वो जो चेतन सिंग नाम का अदमी है, ये केवल एक पर था अगर ऐसा कुछ होता कि वह मानसिक रुट्वे बिक्षित है तो इसको ड्यूटी पर लगाया ही नहीं गया होता इतनी इतनी गया जिमेदारी अभी भी नहीं है शासन प्रसासन में इसका मतलब कि वह नफरती था और कोई ने कोई आर्गोमेंट हुआ था मिस्टर मीरा से जो अब नहीं है इस दुनिया में जो बता सकें कि आकित समय सुबह सुबह हुआ क्या था लेकिन वह जरूर प्रवोक हुआ था और वह पूरे अपने भी स्पोर्ट एक तरह से क्या कहेंगे उसके अंदर भी स्पोर्ट हुआ सबसे पह डायलाग उसने मारा है जिसको आपने अभी सुनाया तो अंग्रेजी के अख़बारों में छपा है हिंदी के अख़बार खामोश रहे आम तोर पे तो इसका मतलब है कि ये जो लोग है वे कहीं न कहीं जो वाटसअप इनुस्टी है टीवी पूरम है इनके बना हुए लोग अतार कि इस देश के सबसे धनी व्यक्ति मुकेश अंबानी का न्यूस चैनल वो मुकेश अंबानी जिनने इतना प्यार दिया इस देश की चनता ने और उनके कम से कम दो ऐसे आंकर्स हैं जो जहर उगल रहे हैं नफरती घटनाओं को जायस करने के जो हैं वो जरीट बनाते हैं वजह बनाते हैं मैं आपसे समझना चाहता हूं कि किसी मुकेश अंबानी की क्या मजबूरी हो सकती है इस हेट का समर्थन करने के लिए खासकर जबकि हम देख रहे हैं उसका परिणाम है जी उसकी मजबूरी सबसे बड़ी है कि पॉलिटिकल मास्टर को खुश करना क्यो गुर्गाओं में घूम रहा था और देख रहा था कि कहाँ पर मुस्लिम नाम के दुकाने हैं उनको टार्गेट किया जाए इस व्यक्ति में और उस व्यक्ति में कोई फर्क मुझे नहीं लगता है यही नहीं आपने कहा कि जो ढून ढून कर कर रहा है मैं तो एक कदम और अ समय जो प्रचार चलता रहता है कोई मुझे लगता है कि जिस तरह का प्रचार, जिस तरह की नफरत और खास तोर से हमें भूलना नहीं चाहिए, कोरोना के समय से लेकर अब तक एक ही एजंडा है, सिर्फ एक एजंडा, तबली की जमात के बहाने, मुसलमानों को निशाने पर लेकर, आप लगातार यही दिखाते हैं, कोई इंसिडेंट होता है जहां पर प्रेम का मामला है, नफरत का मामला है, वहाँ भी आप हिंसा लाते हैं, यानि आप लोगों को एक मानव बम में तब्दील कर रहे हैं, कि उनको किलिंग में जाना है, उनको रैंपेज में जाना है और यह जो वीडियो जाते हैं जो अभी चर्चा की मोनु माने सर का वीडियो देखने वाले siento करोड में दरएसल हिंसा के पकष में खड़े लोगा जो बिटो तुरंट गोली चला दूंगी यह सारा जो एक पिस्टॉल का हथियारों का इस्तमाल दिखाया जा रहा है कि आपको करना है यानि कि बिल्कुल यानि कि जैसे मैंने कहा अपने पंच में कि पूरी पीडी को बरबाद कर दिया गया है अब मुझे कम से कम कोई उम्मी नहीं दिखाई देती मगर मैं आपसे एक और सवाल पूछना चाहता हूँ मैं देख रहा था अखिले श्यादव एक ऐसे न्यूस चैनल में जाकर बैटकर इंटर्वियू दे रहे थे जो खुले आम कह रहे थे कि हम तो मोदी और योगी की सेवा करेंगे जैराम रमेश एन आई को देकर इंटिवियू देते हैं और मुझे पता चला है कि उनसे पूछा गया था कि भाई इन नफरती आंकर्स के कारेकर में क्यों भेचते हैं तो उन्होंने ये तक कानी साब हम में और उन कटर सोच वालों में कुछ तो फरक होना चाहिए यानि कि नफरत की दुकाने आप चलाएं ये भी खबर आ रही है कि किस तरह से भूपेश बगेल इसी मुकेश अमबानी के न्यूज चैनल के कारकर में जाने वाले हैं मदद भी की जा रही है 36 गड़ सरकार की तरफ से तो एक तरफ तो राहूल गांदी कहते हैं साहाब महबत की दुकान नफरत के खिलाफ और दूसरी तरफ आप ही के अपने पार्टी की लोग इस नफरत को स्पॉंसर करते हैं ये दोहरे माबदर नहीं है देखे मैं आपको एक बात बताओं अभी सार कि ये जितने लोग है जितने चैनलों में आपको पुदले दिखाई दे रहे हैं दरसल ये वही लोग हैं जो कॉंग्रेस की जब सरकार थी तो भी थे और अच्छे अच्छे पदों पर थे उन्हीं के नित्रत्तों में आज टीवी पूरम क्रियेट हुआ है ऐसा नहीं है कि टीवी पूरम आलब फड़न आया है उस समय भी इनकी सैलरीज इनकी ओहदे काफी ठीक ठाथ थे तो कहिन कहीं हमारे समाज में जो रायनितिक दलों के अंदर लोग है वो लोग एड़ेस्ट कर लेते हैं इन चीजों से आप और हम या बहुत सारे लोग जो हैं वो भले इससे एड़ेस्ट ना करें उनको लगे कि नहीं मीडिया बेहतर होना चाहिए येरोप के मीडिया की तरह होना चाहिए हाला कि यूरोप की मीडिया में भी कोई हमारा आधरश नहीं है लेकिन भारत जैसे एक विविस्ता भरे समाज में मीडिया का जो रोल है हम एक ऐसे समाज हैं जो बहुत डेवलप्ट नहीं है इन्फॉर्मेशन चाहिए लोगों को नॉलिज चाहिए हम उसको बनाने में कभी गंभीरता नहीं रही है अंग्रेजी के कुछ एक अख़वार अगर छोड़ दिया जाए या हमारी जो वेबसाइटें हैं जो प्रयास कर रही है लिमिटेड रिसोर्सेज के भी के बीच में अगर आप देखें बड़े पैमाने पर अख़वारों में चैनलों में तो इसके लिए कोई प्रयास नहीं है और सरकारों की दरसल चाहिए कोई भी सरकार आगे रही हो या पीछे रही हो उनकी कोई मीडिया पालिसी क्लियर कट है नहीं और मुझे लगता कि अभी तार इसमें ऐख पॉलिटिकल स्टैंड लेने की जरुवत हर और अगर विपक्ष ने ये पॉलिटिकल स्टैंड अभी नहीं लिया उन्हें सीखना चाहिए किसानों से किसानों नहीं कहा कि हमें गोदी मीडिया नहीं चाहिए गो बैक गो दी मीडिया हम अपने हिसाब से तै करेंगे किसको हम इंटर्विव जे और उन्होंने सक्सेज हासिल की तीन कानून वापस लेने पड़े ज़िसरकार को आड करना चाहूंगा कि विपक्ष को इसलिए भी समझना चाहिए कि 2019 में हम खेला देख चुके हैं जहां 2023 में जो मीडिया का रोल है आपके उपर जो निशाना लिया गया है लगातार कम से कम आप इस्टैंड ले ताकि उनकी ऊपर भी क्योंकि देखी हम जानते हैं कि तमाम चैनल में बहुत असर पड़ता है अगर लोग नहीं जाते हैं तो आप कम से कम एनाउंस करिए कि नूप आप ये रिपोर्टिंग कर रहे हम आपके पास नहीं जाएंगे आप संसब में ऐसी रिपोर्टिंग कर रहे हम आपके पास नहीं जाएंगे आईए ना इंडिया साथ खड़ा हो मीडिया एक दूसरे ढंका मीडिया बनाने में भी आप योगदान करिए तब ही आप यह है कि वो यह तमाम चीजें जहर देखता था मीडिया में और उसका असर हमने देखा अब तीसरे मुद्दे की बात करते हैं आठ अगस को अविश्वास प्रस्ताव आ रहा है बहस होगी और उमीद है प्रधान नंत्री आएंगे मगर विपक्ष की ताकत दो वज़ाँ से कम पहली वज़ा भारती जैता पार्टी जिस व्यक्ति से सबसे ज्यादा असुरक्षित रहती है और जो सबसे ज्यादा उन्हें टेंशन देते हैं राहूल गांदी नहीं है दूसरी बात उनके माई को आफ किया जा रहा है और ये किसी और के साथ नहीं मलिकार जुन खड़के के साथ हो रहा है जो कि नेता विपक्ष है राजसभा में ये सब हो रहा है क्या है इस मुद्दे का पंच शुरुआद भाशा से देखी अभी सार्ब मोधी सरकार ने तकरीवन ये तै किया है कि अब संगोल युग है यानी राजदंड एक राजशाही के तरफ बढ़ रहे हैं बहुत तेजी से और उसमें वो चाहते हैं कि लोकतंत्र विपक्ष हीन हो विपक्ष के बिना किस तरह से सरकार चलाई जा सकती है मानसून सत्र इसका जीता जाकता उधारण देशी नहीं पूरी दुनिया के सामने पेश कर रहा है क्योंकि विपक्ष की आवास को दबाना माइक ओफ करना और मुद्दे पे नहीं आना ये मोधी जी की करामात है अभी सार क्या है इस पर आपका पंच इस मुद्दे पर मेरा पंच ये है कि खुले आम विपक्ष जो है राजसभा के सभापती जगदीब धनकड और लोगसभा के स्पीकर ओम बिल्ला के खिलाब बयान दे रहे हैं और ओम बिल्ला के लिए जी मैं सिर्व इतना कह सकता हूँ कि आपको भूल जाना चाहिए कि पानित पत पर हैं लूक सभाध ध्यक्षें क्या है इस मुद्दे का पंच बताएंगे उर्मिलेश तीकि मुझे ऐसा लगता है कि अविश्वास प्रस्ताव का जो हसर है उसका जो नतीजा है यह तो सबको मालूम है क्योंकि परचंड बहुमत है भारती जनतापाटी लेड़ गटबंदन को लेकिन जो रोकने की बात जो आप कह रहे हैं वो इसलिए शायद है कि डिसकोर्स ज नी छोड़ है वो देश की जनता में नो जाए यह इसकी कोशिश है भाशा आपको क्या लगता है यह जो अविश्वास प्रस्ताव पर बहस होगी खासकर मीडिया ऐसे जिस तरह से ट्पिस देगा और राहूल गांदी की गयर मौजूदगी क्या आपको लगता है यह पूरा वो बाद्धे हो रहे हैं पहली बार मजबूर हो रहे हैं और यह अविश्वास प्रस्ताव जिस तरह से विपक्ष लाया है उसका सिर्फ और सिर्फ एक मकसद है मोदी जी सदन के भीतर आईए जवाब देजिए क्योंकि देश आपको सुनना चाहता है तो यहां जो इंडिय युग में प्रवेश कर सुका हूँ मैं राजा हूँ मैं रेड कार्पेट पर चलता हूँ तो आसपास जो लोग होते हैं उनको भी किनारे कर देता हूँ तो वहां पर उनका एहंकार यह है कि मैं अरे आप मुझसे पूछ रहे हैं मैं कैसे जवाब दूँ मैं तो तब करती और लोगसभा की स्पीकर के बारे में सवाल पूछना चाहूँगा क्योंकि आपने राजसभा के काम करने के तरीके को बहुत करीब से देखा है मैं नहीं बूला हूँ एक जमाना वो भी होता था जब हामिद अंसारी भी जब कुछ करते थे तो अकसर देखा करते थे प दीब धनकर मतलब मलिकार जुन खड़े को बाहर आना पड़ा कि आप मेरा माइक आफ कर देते हैं यह अप्रत्याश्यते यह भूमिका हैं दोनों की देखे अविसार मैं समझता हूँ कि एक बेहतरीन जो प्रेसाइडिंग आफिसर है जो पीठा सीर नेतिकारी है वो वो होत दीदे कहीं कोई हिंड्रिंस नहों यह सही है कि सरकार को कानून पास कराने की योजना बनानी पड़ती है इनिशेटिव लेना पड़ता है लेकिन यह मत भूलिए कि अपोजिशन के बगैर कोई भी सरकारी काम अधूरा है बिलकुल अधूरा है और इसी सक्तार उर्दल के ल चंड बहुमत हैं लोग सभा की बात में कर रहा हूं और विपक्ष बहुत कमजोर है इसके बहुत विपक्ष को सुना जा रहा है तो यह मैं समझता हूं कि यह एक अच्छी डिमोक्रसी नहीं है यह कहीं न कहीं डिमोक्रसी जैसे लगता है कि बिलकुल डिरेल कर गई है और हाउस में भी दिखाई दे रहा है यह मैं समझता हूं कि किसी के लिए भी अच्छा नहीं है और देश के लिए तो बहुत ही बुरा है और चीज में खाली कहना चाहूंगी कि इसमें देखे जो राजसभा के आपने धंकर जी का नाम लिया उनका बयान आया कि मोदी जी को बा आप देखो भाशा मैं मेरा इमानना है कि धंकर साहब को या स्पीकर साहब को इस मुद्धे पर यह कहने की जरूरत थी नहीं है कि वो प्राइम मिनिस्टर को बात यह नहीं कर सकते बिलकुल यह ठीक है कोई किसी को डिरेक्ट नहीं कर सकता लेकिन मेरा यह कहना है कि प्राइ कि आपको बोलने की क्या जरुवत है आपका एक पद है आप जो है की सांसदों और मंत्रियों को बोलने दीजे ना जगदीब धंकर साब की दो तीन चीज़ों का और जिक्र करना चाहता हूं जब आपने देखा जब रागव चड़ा उठे तो उन्हें कहने लेगे अभी तुम सभा के सभापती हैं उपराश्ट्रपती हैं आप इस तरह से बात कर रहे हैं क्योंकि देखिए जब वो पश्रमंगाल के गवर्णर भी थे तो जमीन पर उतर जाते थे उनमें और भाश्पा के प्रवक्ता में कोई वर्क नहीं दिखाई देता था दर असल बुनियादी जो एहम पद जिनकी गरिमा रही है जो निश्पक्ष दिखने की कम से कम कोशिश करते रहें मुझे लगता है अब वो दिखने की भी ज़रूरत नहीं है कोई परदा नहीं रहे हैं नहीं जी हम वहां खड़े हैं हम वहीं से बोलेंगे मैं आप से पूछना चाहता हूँ जिस तरह से महले का और भूल जाओंगा अगर आप बोली बोली दिखे ऐसा है कि अब आतीत मेने जैसा मैंने बहुत कहा कि पहले भी कहा कि बहुत सारे ऐसे स्पीकर या चेर्मेन रहे हैं जो याद किये जाते हैं आज भी और जिनका पंती दल हैं जो हाउस में है CPI है CPM है RSP है और उस टाइम तो बहुत ताकत थी और वो इन दलों के नेता भी नाराज हो जाते थे समनादा की कई रूलिंग से और उनके कई फैसलों से उनकी वो पार्टी जिसके वो निर्वाचित सांसत बन घराये थे वो भी कई बार नारा गया है तो यह चीज जरूर देखी जानी चाहिए कि अगर आप न्यूट्रल एंपायर हैं तो आपको छोड़ना पड़ेगा कि आपकी सवाल आखरी सवाल जिस तरह से माइक ओफ कर दिया जा रहा था वो तो अब्वियस था दिख रहा था इसके लावा एक और वीडियो वा हैं आप देखिए ना सिर्फ माइक ओफ किया जा रहा है मगर जो खेल होता है कैमरा के जरिए पूरा राजसभा में कि आप तस्वीरी ना पहुंचने दे जनता ला यह लगता है कि यह देखिए यह डिजाइन दरसल जो लोगतंत्र में बार बार कह रही हूं कि विपक्ष ही लोगतंत्र की तरफ बढ़ना चाह रहे हैं तो वहां विपक्ष दिखाई ना दे विपक्ष सुनाई ना दे और उसकी इंता यह है कि इतना कम विपक्ष है और आपके पास इतना बहुमात है मोदी जी थोड़ा बहुत बाकी लोगों को भी फुटेज लेने दीजे ताकि प पिसार शर्मा को दीजिए अजासत और इस कारक्रिम को ज्यादा से ज्यादा लोगों के साथ शेर कीजिए नमस्कार